सुप्रभात बच्चों, आ गए आप? कैसे हैं? आशा है आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इतने दिन से आप रिमझिम की कहानी और अभ्यास आदि पढ़ चुके हैं। चलिए आज पुनः हम व्याकरण का एक नया विषय लेकर आपके सामने उपस्थित हुए हैं। बच्चों, इस विषय को आप हमेशा की तरह मेरे इस गीत की पंक्तियों से जान लेंगे। ठीक है? हमारा काम करो, कुछ काम करो, खेलो, कूदो, पढ़ो, लिखो, चलते फिरते डटे रहो। समझे? नहीं? और सुनिए बच्चों, क्रिया यही बताती है, काम करना सिखाती है। इस ऊपर की पंक्तियों में खेलो, कूदो, पढ़ो, लिखो, चलते फिरते, ये सब क्या है बच्चों? ये वे शब्द हैं जो हमें बताते हैं कुछ क्रिया हो रही है। ठीक है? तो हमारा आज का विषय है बच्चों क्रिया और उसके भेद। ठीक है बच्चों, चलिए अब हम और जानते हैं ये बच्चे क्या चिल्ला रहे हैं, जरा देखें। दौड़ना, नहाना, चलना, बैठना, उदय, अस्त, तैरना, घूमना, गाना, पीना, रहना। अरे बाबा, इतनी सारी क्रियाएं। देखा, ये बच्चे भी बहुत खुश हैं। ये सब समझ गए हैं कि क्रिया क्या होती है। जिन शब्दों से, चलिए इसकी परिभाषा के द्वारा हम जान लेते हैं बच्चों, जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चलता है उन्हें क्रिया कहते हैं। आशा है आप भी इनके साथ बहुत मजे लेकर पढ़ रहे होंगे बच्चों। ठीक है, चलिए अब हम जानते हैं क्रिया के जानने योग्य बातें। कुछ हर एक जो भी हमारा विषय होता है उसमें कुछ ऐसी खास बातें होती हैं जो आपके लिए जानना बहुत विशेष होता है बच्चों। चलिए अब ये क्रिया असल में क्या है, ठीक है, इसके मूल रूप को धातु कहते हैं। आप लोग अब संस्कृत भी पढ़ रहे हैं, संस्कृत में भी आपने जाना धातु यानी क्रिया।
ठीक है? तो हिंदी में भी उसे मूल रूप को धातु ही कहा जाता है बच्चों। जैसे आ, खा, पी, सो, चल, हंस, कह आदि। अब ये तो मूल है बेटा। इसमें हंस से हंसना, हँसते हैं, हंसोगे, हंस रहा है, ये सब क्रियाएँ बनती हैं। ठीक है बच्चों? और जानिए, इन धातुओं में ना, ता लगाकर क्रिया के सामान्य रूप बनते हैं। जैसे देखिए जरा, खा, धन, ना, खाना, आ, धन, ता, आता। और जानते हैं बच्चों, जो हम वाक्य बोलते हैं ना बच्चों, उसके अंत में जो था, थे, थी और हैं हैं तथा होगा, होगी आदि, ये भी क्रिया शब्द ही होते हैं बच्चों। जैसे एक उदाहरण के द्वारा देख लीजिए बच्चों, आज रविवार है तो अंत में आया है, कल शनिवार था, अंत में आया था, कल सोमवार होगा तो इसके अंत में आया होगा, अर्थात है वर्तमान काल, था भूतकाल और होगा भविष्य काल। ठीक है, ये भी क्रिया के ही रूप हैं बच्चों। ठीक है, और जानते हैं बच्चों, कभी-कभी क्रिया जो होती है वो लिंग, वचन और कारक के बदलने पर अपना रूप बदल लेती है। और बच्चों, सबसे महत्वपूर्ण बात, कोई भी वाक्य बिना क्रिया के पूर्ण ही नहीं होता। ऐसे वाक्यों को हम अपूर्ण वाक्य कहते हैं, समझे? आइए एक बार लिंग, वचन और कारक बदलने से क्रिया के रूप को देख लेते हैं। लिंग बदलने पर जैसे मोर नाचता है तो मोरनी नाचती है। नाचता क्या बन गया? नाचती, क्योंकि मोर मोरनी, लिंग बदल गया बच्चों। और देखिए वचन बदलने पर कैसे होता है। वचन यानी एक या अनेक। तो छात्र लिखता है, एक छात्र है, और छात्र लिखते हैं। देखा, अनेक, दो या उससे भी अधिक जितने भी हों वो सब बहुवचन कहलाते हैं, तो उसमें हैं हो जाता है और एक के लिए बिना अनुस्वार वाला है आता है। समझे बच्चों? और देख लीजिए कारक बदलने पर, कारक आप जानते हैं ना, हिंदी और संस्कृत में समान होते हैं, कर्ता ने, कर्म को, करण से, के द्वारा आदि। ठीक है बच्चों, तो कारक के बदलने से भी क्रिया बदल जाती है। जैसे राहुल ने चम्मच से खाया, राहुल चम्मच से खा रहा है। क्यों बच्चों, आप समझ रहे हैं ना?
मैं आशा करती हूँ आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। प्रत्येक वीडियो जो आपके द्वारा बनाए जाते हैं, उसे ध्यानपूर्वक देखा कीजिए और सुना कीजिए बच्चों। अब हम जानते हैं क्रिया के प्रकार या भेद के बारे में। तो बच्चों, क्रिया दो प्रकार की होती है, सकर्मक क्रिया। सकर्मक का मतलब क्या होता है? स यानी साथ में और क्रिया यानी काम क्रिया। तो सकर्मक क्रिया अर्थात कर्म सहित सहित का मतलब भी साथ ही होता है बच्चों। दूसरी होती है अकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया अकर्मक क्रिया अर्थात कर्म रहित रहित यानी नहीं। ठीक है बच्चों, सहित यानी साथ, रहित यानी नहीं साथ। कितना आसान है दोनों, सहित रहित एक तुकांत शब्द भी हैं और विपरीत शब्द भी हैं। क्यों बच्चों? एक विषय पढ़ने से अनेक विषयों की जानकारी भी मिलती जाती है और हमारी पुनरावृत्ति भी होती है। ठीक है बच्चों, चलिए सकर्मक क्रिया के हम कुछ उदाहरण को देख लेते हैं। सबसे पहले परिभाषा। परिभाषा सकर्मक की है, जिस क्रिया के साथ कर्म हो उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। अब ऐसे वाक्यों की पहचान क्या है? ऐसे वाक्यों की पहचान है बच्चों, वो वाक्य जो आपको पहचानने के लिए दिए जाते हैं सकर्मक क्रिया है या अकर्मक क्रिया। तो इन वाक्यों में यदि क्या लगाकर प्रश्न करने से उसका उत्तर प्राप्त होता है, वे सारे वाक्य सकर्मक क्रिया के होते हैं। ठीक है, चलिए उदाहरण के द्वारा देखते हैं। जैसे समर्थ क्या पी रहा है? समर्थ जूस पी रहा है। अब अगर आपको वाक्य दिया जाता है समर्थ जूस पी रहा है, तो आप वहां पर प्रश्न करके अपने उत्तर को जान सकते हैं। और अगर क्या बोलने से आपको उत्तर मिलता है जूस पी रहा है, अर्थात ये सकर्मक है, क्योंकि पी रहा है ये कर क्रिया है, मगर क्या पी रहा है जूस, तो क्या का उत्तर मिलने से सकर्मक क्रिया होती है। और एक उदाहरण देखते हैं बच्चों, सकर्मक क्रिया का ही। कुहू क्या कर रही है? कुहू गा रही है। अब कुहू गा रही है वाक्य आपको जानना है सकर्मक है या अकर्मक। तो कुहू गा रही है में आप कुहू क्या कर रही है बोलने से अगर उत्तर पाते हैं तो ये सकर्मक क्रिया है। किसी भी वाक्य में क्या का उत्तर अगर आपको प्राप्त होता है तो वो सकर्मक है, और अगर क्या का उत्तर नहीं प्राप्त होता है तो वो अकर्मक। अब हम अकर्मक क्रिया के बारे में जानेंगे बच्चों।
अकर्मक क्रिया, जिनमें क्रिया के साथ कर्म नहीं होता है। जिस क्रिया में कर्म नहीं होता है, उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं बच्चों। इसके एक उदाहरण को देखते हैं। वाह, कितनी सुंदर मछलियाँ हैं। मछलियाँ क्या तैर रही हैं? ये वाक्य कैसा लग रहा है बच्चों आपको? क्या का उत्तर आपको पाना है ना? उसमें आपको क्या का उत्तर मिल रहा था? अब इसमें देखते हैं, मछलियाँ क्या तैर रही हैं? ये प्रश्न कुछ सही नहीं लग रहा है है ना? तो आपको इसका सही उत्तर नहीं मिल पाया। अब हम दूसरा प्रश्न करके देखते हैं, कौन तैर रही है? तो आपको इसका उत्तर मिला मछलियाँ। जब कौन प्रश्न का उत्तर हमें प्राप्त होता है बच्चों किसी वाक्य में तो वे वाक्य अकर्मक क्रिया के होते हैं। ठीक है बच्चों, एक और उदाहरण को देखते हैं हम लोग अकर्मक क्रिया के। पहचान है इसकी, जिन वाक्यों में कौन लगाकर प्रश्न करने पर उत्तर प्राप्त होता है, वे सभी वाक्य अकर्मक क्रिया के उदाहरण होते हैं बच्चों। जैसे अब यहाँ एक प्रश्न हम करते हैं, शेर क्या सो रहे हैं? तो आपको उत्तर नहीं मिला। मगर दूसरा प्रश्न करते हैं, कौन सो रहे हैं? तो हमें तुरंत उत्तर मिलता है शेर। देखा बच्चों, कौन का उत्तर प्राप्त होने से अकर्मक क्रिया होती है और क्या का उत्तर प्राप्त होने से सकर्मक क्रिया होती है। और बच्चों, आप लोग इसका अभ्यास अपनी पुस्तक में दिए गए अभ्यास कार्य में देखकर कर सकते हैं। आप अगर उसका निरंतर अभ्यास करेंगे तो आपको बहुत भली प्रकार से समझ में आ जाएगा सकर्मक और अकर्मक क्रिया। ठीक है बच्चों, चलिए आज के वीडियो में केवल इतना ही। अगले वीडियो में नए विषय के साथ हम पुनः उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद बच्चों।